तो जैसा कि दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं paynearby में एक न्यू अपडेट आया है लोन वाले सेक्शन में। यहाँ पे दोस्तों देख पा रहे हैं यहाँ पे personal loan के बगल में दिया गया है two wheeler loan और साथ ही यहाँ पे दिया गया है axis bank business loan, इसके अलावा प्रॉपर्टी लोन। तो दोस्तों किस प्रकार से आपको two wheeler loan के लिए अप्लाई करना है, चलिए बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप देखते हैं। साथ ही दोस्तों वीडियो पसंद आए तो प्लीज एक लाइक जरूर करिए। तो जैसा कि हमने paynearby को ओपन कर लिया है, इसके बाद स्क्रॉल करेंगे तो सबसे नीचे में चलना है आपको और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं two wheeler loan. नॉर्मली हम क्या करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते हैं दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस उभर के आएगा। यहाँ पे दोस्तों आप देख पा रहे हैं लिखा हुआ है loan can be applied for self या फिर फॉर your customers, यानी कि दोस्तों ये जो लोन है ये आप खुद के लिए या फिर किसी भी हितग्राही यानी कि सामने वाले जो ग्राहक हैं उनके लिए भी आप यहाँ से सैंक्शन करवा सकते हैं। तो किस प्रकार से करना है और साथ ही यहाँ पे जो लिखा हुआ है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं लिखा हुआ है minimum monthly income of R S बारह हज़ार, यानी कि दोस्तों जिसका भी आप two wheeler loan के लिए अप्लाई कर रहे हैं यहाँ पे आपको खास तौर पे ध्यान रखते हुए चलना है कि सामने वाले जो हितग्राही हैं क्या उनका इनकम महीने का बारह हज़ार हो रहा है या नहीं। इसके अलावा दोस्तों लिखा हुआ है apply for secure two wheeler loan from पच्चीस थाउजेंड टू अढ़ाई लाख, यानी कि दोस्तों यहाँ पे आप पच्चीस हज़ार से लेकर के अढ़ाई लाख तक यहाँ पे two wheeler loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा लिखा हुआ है लोन टेनर। अगर दोस्तों आप मान लीजिए बारह महीने से लेकर के साठ महीने के बीच तक का अगर आप टेनर सेलेक्ट करना चाहते हैं तो बिल्कुल आसानी के साथ आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। यानी कि दोस्तों यहाँ पे आप अपने अकॉर्डिंग लोन टेनर को सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा लिखा हुआ है अफोर्डेबल इंटरेस्ट रेट बारह परसेंट टू चौबीस परसेंट पर ईयर्स, यानी कि दोस्तों जितना अमाउंट आपको दिया जाएगा, जैसे मान लीजिए अढ़ाई लाख रुपया आपके नाम से सैंक्शन होता है तो उस अढ़ाई लाख रुपये का यहाँ पे आपको 12 परसेंट से लेकर के 24 परसेंट तक का पर ईयर आपको यहाँ पे आपको इंटरेस्ट यानी कि ब्याज देना पड़ेगा। और साथ ही दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूंगा, यहाँ पे जो आप देख पा रहे हैं बारह परसेंट से लेकर के चौबीस परसेंट, यहाँ पे आप क्लियर तौर पे समझ लीजिए कि ये जो बारह परसेंट से लेकर के चौबीस परसेंट तक का यहाँ पे जो इंटरेस्ट लिया जा रहा है, हो सकता है बीच में ये फ्लेक्चुअल होगा, यानी कि हो सकता है ये पंद्रह परसेंट आपसे ले या फिर अठारह परसेंट या फिर चौबीस परसेंट। तो यहाँ पे ये अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे जो है आपसे ब्याज लेगा फ्लेक्चुअल के अकॉर्डिंग। और साथ ही दोस्तों यहाँ पे जो देख पा रहा है in partnership with Axis bank, यानी कि दोस्तों यहाँ पे जो लोन आपको दिया जा रहा है, यहाँ पे जो ये paynearby है ये axis bank से टैग है और आपको जो loan sanction करके जो अमाउंट प्रोवाइड कर रहा है वो यहाँ पे आपको axis bank दे रहा है। अब दोस्तों यहाँ पे जो दिया गया है अप्लाई नाउ, नॉर्मली हम क्या करेंगे अप्लाई नाउ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते हैं दोस्तों कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने उभर के आएगा। यहाँ पे बोला जा रहा है इंटर मोबाइल नंबर, तो यहाँ पे दोस्तों आपको खास तौर पे ध्यान रखना है, अगर आप खुद के लिए यहाँ पे यानी कि जो भी रिटेलर भाई है, अगर मान लीजिए वो खुद के लिए यहाँ पे two wheeler loan ले रहे हैं तो वो क्या करेंगे अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे टाइप करेंगे। और साथ ही अगर मान लीजिए किसी हितग्राही के लिए two wheeler loan के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो क्या करेंगे यहाँ पे ग्राहक का मोबाइल नंबर टाइप करेंगे। इसके बाद प्रोसीड पे क्लिक करना है। तो चलिए मोबाइल नंबर डालते हैं, इसके बाद प्रोसीड करते हैं। क्लिक करते हैं दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे हैं बोला जा रहा है इंटर ओटीपी, यानी कि दोस्तों यहाँ पे ओटीपी भेजा गया है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, नॉर्मली ओटीपी डाल लेना है, इसके बाद सबमिट पे क्लिक कर देना है। अब दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस उभर के आएगा, जो कि यहाँ पे तीन स्टेप में आपको डाटा को फिल करना है।
अभी जो फिलहाल हम डाटा को फिल कर रहे हैं, ये जो स्टेप है ये फर्स्ट स्टेप है। तो यहाँ पे चलिए सबसे पहले यहाँ पे जैसा कि देख पा रहे हैं बोला जा रहा है फुल नेम डालें। तो अगर मान लीजिए आप खुद के लिए यहाँ पे two wheeler loan लेना चाहते हैं तो यहाँ पे आप अपना नाम लिखेंगे। और अगर मान लीजिए आप किसी हितग्राही के लिए यहाँ पे two wheeler loan के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो उनका नाम यहाँ पे आपको पैन कार्ड के अकॉर्डिंग डालना है। इसके बाद बोला जा रहा है अप्लीकेंट पैन नंबर, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, जो भी अप्लीकेंट है उनका पैन नंबर यहाँ पे डालेंगे और साथ ही उनका जो भी जेंडर है वो जेंडर यहाँ पे क्लिक करके सिलेक्ट करना है। इसके अलावा इस कैलेंडर पे क्लिक करके उनका जो भी डेट ऑफ बर्थ है पैन कार्ड के अकॉर्डिंग वो डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है। इसके बाद दोस्तों बोला जा रहा है रेसिडेंस एड्रेस पिन कोड, यानी कि दोस्तों जहाँ पे आप रहते हैं वहाँ का आपको पिन कोड यहाँ पे बोला जा रहा है डालने को। तो चलिए हम फटाफट सारे डाटा को फिल करते हैं। इसके बाद सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। तो जैसा कि दोस्तों यहाँ पे हमने सारा डाटा को फिल कर लिया है बिल्कुल बारीकी से। इसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पे जो देख पा रहे हैं सेव एंड कंटिन्यू, इस पे क्लिक कर देंगे। अब दोस्तों क्लिक करते हैं यहाँ पे आपको स्टेप टू में देख पा रहे हैं ऑक्यूपेशन का यानी कि व्यवसाय का डिटेल्स यहाँ पे पूछा जा रहा है कि आप क्या करते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों अगर मान लीजिए एम्प्लॉयमेंट टाइप में अगर आप सैलरीड हैं, यानी कि अगर आप सैलरी बेसिस काम कर रहे हैं तो I am salary पे क्लिक करेंगे। और अगर मान लीजिए आप खुद का कोई काम करते हैं तो I am self employed पे क्लिक करेंगे। तो चूँकि दोस्तों हम सेल्फ एम्प्लॉय हैं तो क्या करेंगे, सेल्फ एम्प्लॉय पे क्लिक करेंगे। इसके बाद सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। तो जैसा कि दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, जैसे ही हमने सेल्फ को सिलेक्ट किया, यहाँ पे बोला जा रहा है एम्प्लॉयमेंट का डिटेल्स यहाँ पे डालें। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, जो भी काम आप करते हो उस काम का डिटेल्स यहाँ पे आपको डालना है। साथ ही बोला जा रहा है number of year in current business, यानी कि दोस्तों फिलहाल जो आप काम कर रहे हैं, यानी कि यहाँ पे आप जो अपने बिजनेस यानी कि काम का जो नाम यहाँ पे आप डालेंगे वो काम आप कितने दिनों से कर रहे हैं वो पूरा यहाँ पे ईयर्स के फॉर्मेट में आपको लिखना है। इसके अलावा दोस्तों बोला जा रहा है सेलेक्ट मंथली इनकम, यानी कि दोस्तों यहाँ पे आप जो बिजनेस सेलेक्ट किए हैं इस बिजनेस से कितना इनकम आप करते हैं वो टोटल इनकम यहाँ पे आपको शो करना होगा, यानी कि मंथली बेसिस का। और साथ ही यहाँ पे देख पा रहे हैं लिखा हुआ है इंपॉर्टेंट नोटिस में, यहाँ पे लिखा हुआ है your monthly income should be more than twelve thousand for two wheeler loan application. यानी कि दोस्तों यहाँ पे खास तौर पे आपको ध्यान रखते हुए चलना है कि यहाँ पे अगर मान लीजिए आप खुद का बिजनेस करते हैं तो यहाँ पे कम से कम सामने वाले व्यक्तियों का बारह हज़ार महीने का इनकम या फिर उससे ऊपर का होना अति आवश्यक है। तो चलिए हम फटाफट सारे डाटा को डालते हैं। इसके बाद क्या करेंगे, सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे हैं स्टेप थ्री में आपको रिडायरेक्ट कर दिया है, यानी कि लोन डिटेल्स वाले सेक्शन में। अब दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे हैं बोला जा रहा है कंपनी नेम यहाँ पे सेलेक्ट करें। तो दोस्तों यहाँ पे खासतौर पे ध्यान रखिए कि आप जिस भी कंपनी से अपना बाइक परचेज कर रहे हैं, यानी कि जो भी फाइनेंसर है सामने वाले, उस कंपनी को यहाँ से आपको क्या करना है, सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए हम ड्रॉप डाउन पे क्लिक करते हैं। अब दोस्तों जैसे मान लीजिए हमें हीरो मोटर कॉर्प से यहाँ पे फाइनेंस पे लेना है, जैसा कि यहाँ पे दो नंबर पे आप देख पा रहे हैं। तो नॉर्मली हम क्या करेंगे, इस फाइनेंसर को सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे हैं बोला जा रहा है बाइक का अमाउंट यहाँ पे चूज करें, यानी कि दोस्तों आपका जो बाइक है, यानी कि जो बाइक आप परचेज कर रहे हैं उस बाइक का टोटल अमाउंट कितना है। अभी तो दोस्तों फिलहाल मान लीजिए यहाँ पे पच्चीस हज़ार सेलेक्ट है, और अगर मान लीजिए आपको बढ़ाना है तो यहाँ पे जो देख पा रहे हैं प्लस का साइन, इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका बाइक का अमाउंट यहाँ पे इंक्रीज हो जाएगा, जैसा कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। जैसे मान लीजिए हमें एक लाख बीस हज़ार का बाइक लेना है तो यहाँ पे एक लाख बीस हज़ार यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। अब दोस्तों स्क्रॉल करेंगे, अब बोला जा रहा है हाउ मैनी मंथ, यानी कि दोस्तों कितने मंथ के लिए, यानी कि कितने मंथ में आपको ये लोन चुकता करना है। तो जैसे मान लीजिए हमें 12 मंथ में ही इसे क्लियर करना है, तो यहाँ पे जो देख पा रहे हैं 12, इसे हम 12 पे ही क्लिक रहने देंगे, अन्यथा इसे स्क्रॉल करेंगे इधर से तो ये ऑटोमेटिक इंक्रीज हो जाएगा आपका टेनर। तो चूँकि दोस्तों हमें 12 पे ही क्लिक रहने देना है। इसके बाद दोस्तों बोला जा रहा है डाउन पेमेंट परसेंटेज में, और साथ ही बोला जा रहा है मिनिमम डाउन पेमेंट रुपया बीस परसेंट यहाँ पे रिक्वायर्ड है। तो इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको काम करना है। जैसे मान लीजिए यहाँ पे ये बीस परसेंट पे ऑलरेडी सेलेक्ट है। अब दोस्तों जैसे मान लीजिए यहाँ पे एक लाख बीस हज़ार का बाइक है और साथ ही यहाँ पे जो नीचे में आप देख पा रहे हैं, जैसा कि मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे जो इसका डाउन पेमेंट है चौबीस हज़ार है और साथ ही यहाँ पे जो इसका लोन अमाउंट बना है ये छियानवे हज़ार है। तो चूँकि दोस्तों हम जैसे मान लीजिए डाउन पेमेंट हम थोड़ा ज़्यादा देना चाहते हैं तो क्या करेंगे, इसे इस प्रकार से पकड़ के खींचेंगे तो यहाँ पे इसका जो डाउन पेमेंट है इंक्रीज हो जाएगा। जैसे मान लीजिए हम चौवन हज़ार का पेमेंट करना चाहते हैं तो यहाँ पे जो हमारा लोन अमाउंट बना है वो छियासठ हज़ार एक रुपये का यहाँ पे आपका लोन अमाउंट तैयार होगा। अब चलिए इसे हम स्क्रॉल कर लेते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे हैं दो डिक्लेरेशन दिया गया है, ये दोनों को आपको एक्सेप्ट कर लेना है। तो चलिए इस पे हम क्लिक करते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो देख पा रहे हैं नोट में लिखा हुआ है non refundable amount will be debited from your main wallet, यानी कि दोस्तों यहाँ पे आपको ये जो एक सौ रुपये का यहाँ पे नॉन रिफंडेबल अमाउंट काटा जाएगा, ये आपको रिटर्न बिल्कुल भी नहीं किया जाएगा। ये जो एक सौ रुपया है ये आपका प्रोसेसिंग फ़ी होगा, चाहे आपका loan sanction हो या ना, यहाँ पे आपको सौ रुपये का चालान पे करना होगा। तो जैसा कि दोस्तों यहाँ पे हमने सारा डाटा को फिल कर लिया है। अगर मान लीजिए हमें ये लोन लेना होगा तो हम क्या करेंगे, नॉर्मली पे पे क्लिक करके पेमेंट करेंगे और आपका एप्लीकेशन paynearby के द्वारा axis bank को सैंक्शन होने के लिए चला जाएगा। तो दोस्तों कुछ इस प्रकार से बिल्कुल आसानी के साथ आप two wheeler का लोन ले सकते हैं। तो चूंकि दोस्तों हमें फिलहाल अभी कोई भी लोन नहीं लेनी, तो हम क्या करेंगे, नॉर्मली इसे यहीं तक ब्रेक करेंगे। अगर दोस्तों आपको लोन लेना है तो नॉर्मली पे पे क्लिक करके सौ रुपये का चालान कटवा करके और यहाँ से आप अपना एप्लीकेशन सैंक्शन के लिए भेज सकते हैं। और साथ ही दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसका जो सैंक्शन है इसका अभी फ़िलहाल कोई भी अपडेट नहीं दिया गया है कि कितना दिन में इसका सैंक्शन होगा और किस प्रकार से होगा। अगर आपको इसके प्रति जानकारी चाहिए तो आप कस्टमर केयर नंबर पर जा करके बात कर सकते हैं, जो कि paynearby के अंदर दिया जाता है।